अनिल कपूर ने माफी मांग ली है दरसल वायू सेना ने बकायदा एक ट्वीट करके अपनी नाराजगी जाहिर की थी उस एक सीन को लेकर जो अनिल कपूर की अपकमिंग वेब सीरीज में नजर आये था दरसल एक वेब सीरीज आ रही है अनिल कपूर की और अनुराग कश्यप की एके वर्सेज एके कुछ दिन पहले बहुत अलग अंदाज में इन दोनों ने अपनी इस वेब सीरीज का प्रमोशन किया था नेट्फिक्स पर ये वेब सीरीज आने वाली है और इसका प्रमोशन के इस तरीके से किया गया था जैसा कि इसका नाम है एके वर्सेस एके तो इसी तरीके से प्रमोशन किया गया था ये एक तरीका था अपनी वेब सीरीज को प्रमोट करने का इसी बीच अब एक और सीन वाइरल हो रहा है जिसमें अनिल कपूर ने वायू सेना की वर्दी पहनी हुई है और वो कुछ आपत्ती जनक शब्द कह रही है कुछ ऐसी बाते कह रही है जो कि अब वायू सेना को रास नहीं आई और उन्होंने बकाइदा ट्विटर पर उफीशल ट्विटर पेज जो है वहां से एक ट्वीट किया गया और उसमें ये लिखा गया कि हमारी भावनाई सियाहत हुई है मतलब हमें अच्छा नहीं लगा जिस तरीके की भाशा का इस्तमाल आपने वर्दी पहन कर किया इस पूरे मसले पर इस पूरे विवाद पर अब अनिल कपूर का रियाक्शन आ गया है बकाइदा एक वीडियो शेयर करकर अनिल कपूर ने माफी मांग ली है इस वीडियो में अनिल कपूर ने कहा है मेरी नई फिल्म एके वर्सिस एके के ट्रेलर ने कुछ लोगों को दुख पहुँचाया है उसमें मैंने भारतिय वायुसेना की युनिफॉर्म पहन कर कुछ आपत्ती जनक शब्दों का इस्तमाल किया है अनजाने में लोगों की भावनाओं को आहत करने के लिए मैं माफी मांगता हूँ इसके साथ साथ अनिल कपूर ने उस सीन का भी जिक्र किया है और उन्होंने कहा है कि फिल्म में युनिफॉर्म पहने मेरा वो कैरेक्टर इसलिए नजर आया क्योंकि वो एक ओफिसर का रोल अदा कर रहा है और जाहिर सी बात है जब उससे पता चलता है कि उसकी बेटी किड़नाप हो गई है तो वो अपना गुसा जाहिर करता है जो कि पूरी तरीके से भावनातपक तोर पर बिल्कुल ठीक है क्योंकि उस टाइम पर कोई भी उस तरह से रियाक्ट कर सकता है तो ये अनिल कपूर ने सफाई दी है और साथी साथ ये भी कहा है कि वो बस कहानी के प्रती इमानदार रहने के लिए वो कैरेक्टर था इसलिए अगर मेरा कैरेक्टर युनिफॉर्म पहने हुए है जो कि अपनी बेटी को जी जान से ढूनता है और अगर वो नहीं मिलती है तो वो परेशान हो जाता है और फिर इस तरह की भाशा का वो इस्तमाल करता है कुल मिलाकर ये जो पूरी कॉंट्रोवर्सी हुई है पूरा विवाद हुआ है इस पर अनिल कपूर ने माफी मांग ली है लेकिन सोशल मीडिया पर अभी भी उनको ट्रोल किया जा रहा है और लोग यही कह रही है कि बोलने से पहले कोई सीन फिल्म आने से पहले क्यों नहीं सोचा जाता है जब तक कोई रियाक्शन नहीं आता है उससे पहले क्यों उस चीज़ पर अमल नहीं किया जाता है कुलमिलाकर ट्रोल अभी भी अनिल कपूर हो रही है लेकिन इस वेब सीरीज में आने वाले वक्त में और क्या कुछ ऐसे सीन्स मिलने वाले है ये देखना अभी दिल्चस्प होगा क्योंकि अभी तो रिलीज भी नहीं हुई है और उससे पहले ही कॉंट्रोवर्सीज में घिर गई है देखना होगा आने वाले वक्त में क्या कुछ बवाल इस वेब सीरीज को लेकर होता है इस वेब सीरीज को लेकर आप कितने एक्साइटेड है ये आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताईएगा टेरा टेरा चेल गबसाने भी बताउर इस जवेर एक टेडियन एक्साइबसाइबसा है कि आम बार इसन ऑन्र एपर्स अनिवार्स आफर्स अनिवान इस उस्जासे को इसक्व है while advocating for unintentionally hitting anyone's sentiments. I'd just like to supply some context to now that I can still help you understand how things came to Videshweyay. My character in the film is in uniform because he's an actor playing the role of an officer when he finds out that his daughter has been kidnapped. The anger and rage he experiences and portrays is that of an emotionally distraught father. It was only in the interest of remaining true to the story that my character is still wearing the uniform on his quest to find his missing daughter it was never my intent or the intent of the filmmakers to disrespect the Indian Air Force I've always had the utmost respect and gratitude for the selfless service of all our defense personnel and so I truly apologize for unintentionally hurting anyone's sentiments